तो दोस्तों, अगर आप एक नया फ़ोन ख़रीदने की सोच रहे हैं और आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आपको कौन सा फ़ोन लेना चाहिए, कौन सा फ़ोन आपके लिए बेस्ट रहेगा, तो ये जो वीडियो है ये आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैंने कुछ ऐसे पॉइंट्स बताए हैं जिन पॉइंट्स को जानने के बाद और समझने के बाद आप एक अच्छा फ़ोन चूज़ कर पाएंगे अपने लिए या अपने दोस्तों के लिए भी। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो को पूरा देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा कि आपको कौन सा फ़ोन लेना चाहिए और कौन सा फ़ोन आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा, ताकि आपके किसी दोस्तों को अगर नया फ़ोन ख़रीदना हो तो उनको भी इस वीडियो को देखने के बाद आइडिया हो जाए कि उनको कौन सा फ़ोन ख़रीदना चाहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हमें अपने फ़ोन के अंदर देखना होता है फ़ोन की रैम कितनी है, क्योंकि रैम ही होती है जिसकी वजह से हम अपने फ़ोन में मल्टीटास्किंग कर पाते हैं और मल्टीपल एप्लीकेशन को एक साथ चला पाते हैं। तो फ़ोन की रैम बहुत ज़रूरी है। अगर आप नॉर्मल यूज़ करते हैं फ़ोन को तो आपको कम से कम तीन जी बी रैम चाहिए। अगर आप थोड़े बहुत गेम्स वगैरह भी खेलते हैं तो आप चार जी बी रैम का फ़ोन ले सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आप ज़्यादा गेमिंग करते हैं, ज़्यादा एप्लीकेशन यूज़ करते हैं तो आपके फ़ोन के अंदर छः से लेकर आठ जी बी तक की रैम होनी चाहिए। सेकंड नंबर पर आपको फ़ोन के अंदर देखना होता है कि फ़ोन की रोम कितनी है, क्योंकि जितने ज़्यादा फ़ोन के अंदर रोम होगी उतना ज़्यादा डेटा आप फ़ोन के अंदर सेव कर पाएंगे। ज़्यादा रोम होने से ये फ़ायदा होता है कि आप ज़्यादा जितने ज़्यादा फ़ोटोज़ वगैरह खींचते हैं, वीडियोस वगैरह होते हैं, वो सारे के सारे अपने फ़ोन के अंदर स्टोर हो जाते हैं। अगर आपके फ़ोन के अंदर जो आप नया ख़रीद रहे हैं उसके अंदर एक्सटर्नल मेमोरी कार्ड डालने की जगह है तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके फ़ोन में डेड मेमोरी कार्ड डालने की जगह नहीं है तो आपको कम से कम अपने फ़ोन के अंदर चौंसठ जी बी मेमोरी या फिर एक सौ अट्ठाईस जी बी मेमोरी तक का फ़ोन लेना चाहिए। थर्ड नंबर पर आपको देखना है कि फ़ोन के अंदर प्रोसेसर कौन सा लगा हुआ है, क्योंकि जितना ज़्यादा अच्छा प्रोसेसर होगा उतना ही अच्छा स्मूथनेस आपको देखने को मिलेगा। फ़ोन के अंदर एप्लीकेशन स्मूथ चलेंगी, फ़ोन के अंदर गेम्स स्मूथ चलेंगे और सबसे अच्छी चीज़ है कि आप कोई भी चीज़ या मल्टीटास्किंग करते हैं तो वो स्मूथली हो जाएगा। तो कोशिश करिएगा कि जब भी आप कोई नया फ़ोन ख़रीदते हैं तो प्रोसेसर लेटेस्ट उसके अंदर लगा हुआ हो। फोर्थ नंबर पर आपको देखना है फ़ोन की बैटरी कितने एम एच की है। जितने ज़्यादा एम एच की बैटरी होगी उतना ज़्यादा फ़ोन चलेगा। अगर आपके फ़ोन में तीन हज़ार एम एच की बैटरी है तो वो आपको एक दिन का बैटरी लाइफ आराम से दे देगी, और अगर आप चार हज़ार एम एच की बैटरी लेते हैं तो आपको एक से लेकर डेढ़ दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। अगर आप पाँच हज़ार एम एच की बैटरी लेंगे तो पाँच हज़ार एम एच की बैटरी में अगर आप ज़्यादा गेमिंग करते हैं तो आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से दे देंगे, और आप नॉर्मल यूज़ करते हैं तो आपको दो दिन तक का बैटरी बैकअप उसके अंदर मिल सकता है। तो कोशिश कीजिएगा कि चार से लेकर पाँच तक के बीच, पाँच चार हज़ार से लेकर पाँच हज़ार एम एच तक की बैटरी आपके फ़ोन के अंदर होनी चाहिए। और पाँचवें नंबर पर आप देख सकते हैं सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली जो चीज़ है हमारे फ़ोन की वो है हमारे फ़ोन का कैमरा। ज़्यादातर लोगों को लगता है कि जितने ज़्यादा मेगापिक्सल का कैमरा होगा उतनी अच्छी फ़ोटो हमारे को मिलेगी, लेकिन ऐसा नहीं है मेरे दोस्त।
ज़्यादा मेगापिक्सल से आपको ज़्यादा बड़ी फ़ोटो मिल सकती है। हाँ ये है कि आप बड़ी फ़ोटो लेते हैं तो उसमें डिटेल्स ज़्यादा आ जाती हैं, लेकिन ये नहीं कह सकते कि आप कम मेगापिक्सल में आपको फ़ोटो बेकार आती है। डिपेंड करता है कि अगर उस फ़ोन का जो अपर्चर है उसका साइज़ जितना ज़्यादा छोटा होगा उतना ही ज़्यादा लेंस बड़ा होगा, जितना बड़ा लेंस होगा उतनी ही फ़ोटो अच्छी आपकी आएगी। तो मेगापिक्सल के चक्कर में ना पड़ें, सिर्फ ये देखें कि उसका जो अपर्चर है वो कितना है। जितना ज़्यादा छोटा अपर्चर होगा उतनी अच्छी फ़ोटो आपको मिलेगी। छठे नंबर पर आता है फ़ोन का डिस्प्ले। अगर आप कोई 5.5 इंच की डिस्प्ले वाला फ़ोन खरीदते हैं तो उसके अंदर आपकी एच डी डिस्प्ले चल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। वीडियो वगैरह आप देख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बिल्कुल क्लियर अच्छी दिखेगी। अगर आप सिक्स सिक्स इंच से बड़ा कोई डिस्प्ले वाला फ़ोन ख़रीदते हैं तो उसके अंदर फुल एच डी डिस्प्ले होनी चाहिए। और अगर आप एमोलेड डिस्प्ले लेते हैं तो और भी अच्छी बात है, उसके अंदर आपको वीडियो देखने का एक्सपीरियंस कुछ अलग ही होगा। सातवें नंबर पर अगर आप कोई 6000 से ज़्यादा या फिर 7000 से ज़्यादा के रेंज वाला कोई फ़ोन ख़रीदते हैं तो ये देख लीजिए कि फ़ोन के अंदर फिंगरप्रिंट सेंसर ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि फिंगरप्रिंट सेंसर आपके फ़ोन का सबसे सेफ़ लॉक होता है और इससे आपका कोई भी फैमिली मेम्बर आसानी से नहीं खोल पाता। तो ध्यान रखिएगा फ़ोन के अंदर फिंगरप्रिंट सेंसर ज़रूर होना चाहिए अगर वो 7000 से ऊपर है। अगर 7000 से नीचे है तो कोई दिक्कत नहीं है, वो आप फेस लॉक या फिर आप पैटर्न लॉक से भी काम चला सकते हैं। एट नंबर का सबसे लास्ट जो हिंट है वो है फ़ोन का ऑपरेटिंग सिस्टम। जब भी आप कोई फ़ोन ख़रीदने जाते हैं तो देख लीजिएगा कि फ़ोन के अंदर जो एंड्रॉयड रन कर रहा है वो लेटेस्ट होना चाहिए। जैसे कि इस टाइम एंड्रॉयड 11 चल रहा है तो फ़ोन के अंदर एंड्रॉयड 10 या एंड्रॉयड 11 होना चाहिए। उससे फ़ायदा ये होता है कि सारे अपडेट्स आपको ऑलरेडी मिल जाते हैं, आपको कोई भी अपडेट्स फ़ोन के अंदर करना नहीं पड़ता है। तो दोस्तों ये थे आज के टॉपिक्स। इन टॉपिक्स को आप समझ गए होंगे। इनको जानने के बाद आप कोई भी फ़ोन आसानी से ख़रीद सकते हैं अपने लिए या अपने दोस्तों के लिए। तो आज का वीडियो इतना ही था। मैं हूं रोहित और आप देख रहे थे technical banja youtube channel.